दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक सोलर के ऊपर है। solar system लगाते समय हमारे पास दो पॉइंट आ जाते हैं, या तो हम उसमें On grid solar system लगाएं या फिर Off grid solar system लगाएं। तो दोस्तों इस video के अंदर मैं आपको On grid Off grid क्या होता है, इनमें क्या अंतर होता है और हमें कौन सा solar system लगाना चाहिए हमारे घर के लिए और यह कैसे काम करता है, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों video स्टार्ट करने से पहले सबसे पहली चीज़ मैं आपको यह बता दूं कि हमारे जो solar system लगाए जाते हैं वो हम तीन तरीके से लगा सकते हैं। या तो हम उसको On grid पे लगा सकते हैं, या हम उसको Off grid solar system लगा सकते हैं, या फिर हम हाइब्रिड सिस्टम लगा सकते हैं। ये हाइब्रिड जो सिस्टम है ये अभी लेटेस्ट ही आया है, तो इसका उपयोग काफ़ी कम किया जाता है। वैसे ये सबसे ज़्यादा उपयोगी होता है। इसके ऊपर हम अलग video के अंदर बात करेंगे। अभी हम On grid और Off grid को समझ लेंगे बिल्कुल अच्छे से और आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों आज के समय सबसे ज़्यादा जो solar system उपयोग किया जाता है वो किया जाता है Off grid. हम कभी भी देखेंगे तो हमारे जो 90% लोग होते हैं, 80 से 90%, वो Off grid solar system को ही लगाते हैं, पर बाकी के जो 10-15% होते हैं वो On grid solar system के ऊपर जाते हैं। तो दोस्तों हमको हमारे घर के लिए कौन सा लगाना चाहिए वो आप इन दोनों की वर्किंग से समझ जाएंगे कि आखिर ये किस तरीके से काम करते हैं। तो दोस्तों हम एक एक करके दोनों को समझ लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम Off grid को समझ लेंगे, इसके साथ साथ मैं आपको इनके फायदे और नुकसान भी बताऊंगा जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो दोस्तों देखिए, चाहे Off grid हो या On grid हो, सबके अंदर हमको सोलर पैनल तो लगाना ही पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ, ये मैंने लगा दिया सोलर पैनल हमारे घर के ऊपर। ये जो सोलर पैनल है, ये सोलर पैनल से हमको करंट मिलेगा। तो दोस्तों अब हम जो Off grid की बात कर रहे हैं, इस Off grid के अंदर हम एक solar system के साथ में inverter को लगा देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों Off grid के अंदर एक बैटरी भी लगी होती है। इन सबके कैसे क्या काम होता है वो भी अभी आपको सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक बैटरी लगी रहती है और इसके अलावा हम हमारे घर को कनेक्ट करते हैं। तो ये हो गया हमारा होम, ठीक है। अब दोस्तों इसकी थोड़ी वर्किंग को समझ लेते हैं कि आखिर ये हमारा जो Off grid solar system है ये किस तरीके से काम करेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मैं जोड़ देता हूँ, हमारे जो इलेक्ट्रिकल पोल से जो सप्लाई आ रही है वो मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे हमारा इलेक्ट्रिकल का पोल है, ठीक है। अभी दोस्तों हम कनेक्शन की बात नहीं कर रहे, अभी हम इसकी वर्किंग समझ रहे हैं और हमारे लिए क्या फायदेमंद है वो हम समझ रहे हैं। तो इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। तो दोस्तों जैसे मान लेते हैं कि अभी सुबह के 10 बज रहे हैं, ठीक है, सुबह के 10 ए एम हो रहे हैं और हमारे छत के ऊपर धूप अच्छी खासी स्टार्ट हो चुकी है और हमारा जो सोलर पैनल है वो सोलर पैनल हमारी बिजली बनाने लग गया है। तो हम मान लेते हैं कि हमने जो सोलर यूनिट लगा रखी है वो लगा रखी है 500 वॉट की और हमारा जो सोलर है वो सोलर अभी हमको 500 वॉट की सप्लाई दे रहा है, ठीक है। अब दोस्तों क्या होगा, हमारे जो घर है इस घर के अंदर हमने जो उपकरण लगा रखे हैं वो लगा रखे हैं ओनली फॉर 300 वॉट के। यानी मैंने मेरे घर के अंदर जो उपकरण चला रखे हैं वो जो चला रखे हैं, 3 फैन चला रखे हैं, इसके अलावा मैंने तीन चार दो तीन ट्यूबलाइट चला रखी है। तो वो सब मिला के मैं मान लेता हूँ कि मेरे घर पे मैंने जो उपकरण चला रखे हैं वो ओनली फॉर 300 वॉट के चला रखे हैं, पर मेरा जो सोलर पैनल है वो सोलर पैनल 500 वॉट की बिजली बना रहा है। पर दोस्तों साथ में मैंने आपको बताया कि हमारा जो Off grid solar panel है इसके अंदर बैटरी भी लगी होती है और ये बैटरी की वजह से हमारे Off grid solar panel को ज़्यादा लगाया जाता है। अब दोस्तों क्या होगा, हमारा सोलर तो 500 वाट निकाल रहा है सप्लाई, पर हम घर के अंदर ओनली फॉर 300 वाट ही उपयोग ले रहे हैं, इसके ज़्यादा हम नहीं ले रहे। तो दोस्तों क्या करेगा, हमारा जो सोलर पैनल है ये सोलर पैनल हमारे इस बैटरी को चार्ज करने लग जाएगा। तो दोस्तों हमारे 200 वाट बच रहे हैं, तो अब ये 200 वाट की स्पीड से हमारी जो बैटरी है ये बैटरी चार्ज होने लग जाएगी। अब दोस्तों थोड़े समय के बाद में हमारी जो बैटरी है वो बैटरी हमारी फुल चार्ज हो जाएगी, हमारी बैटरी हो जाएगी फुल चार्ज।
तो दोस्तों अब क्या होगा, अब ये फुल चार्ज होने के बाद में हमारा जो सोलर पैनल है, तो सोलर पैनल तो हमने 500 वाट की कैपेसिटी का लगा रखा है, तो ये सोलर पैनल तो 500 वाट ही देता रहेगा, पर हम जो है यहाँ पे उपयोग ओनली फॉर 300 वाट ही कर रहे हैं घर के अंदर। तो हमारी जो 200 वाट होगी सप्लाई, वो 200 वाट पूरी तरीके से वेस्ट हो जाएगी। तो हमारा सबसे बड़ा नुकसान हमारा Off grid के अंदर यही होता है कि हमारी जो बिजली होती है सोलर पैनल से बनती है वो वेस्ट हो जाती है, ठीक है। सोलर से बिजली जो बनती है वो हमारी वेस्ट हो जाती है। मैंने आपको बताया किस तरीके से वेस्ट हो रही है। हमने घर के अंदर उपकरण कम लगा रखे हैं, पर हमारा जो सोलर है वो सोलर ज़्यादा बिजली को बना रहा है और हमारी बैटरी भी अभी फुल चार्ज है। अब दोस्तों अब शाम को क्या होता है, जैसे हमारे पूरे दिन इस तरीके से हमारा सिस्टम चल रहा है, पर हमारे शाम के समय क्या होगा, जैसे हमारे सात बज गई, अब मैं मान लेता हूँ कि हमारे शाम की सात बज गई, तो शाम के सात बजे हमारा सोलर भी बिल्कुल अंधेरा हो जाएगा और हमारा सोलर बिल्कुल भी बिजली नहीं देगा। तो दोस्तों इस समय क्या होगा, इस समय हमारा जो घर है वो घर किससे चलेगा, तो हमारा जो घर है वो घर चलने के लिए अब हमारा जो बैटरी है ये बैटरी काम आएगी। ये बैटरी के अंदर हमारी जो बिजली सेव हो गई वो बिजली को हमारा inverter हमारे घर को चलाने के लिए उपयोग में देगा। अब दोस्तों हमारे जब तक हमारी ये बैटरी डिस्चार्ज नहीं हो जाती, जब तक हमारे बैटरी के अंदर जितनी energy है वो खत्म नहीं हो जाती, तब तक हमारा जो घर है वो घर के सारे उपकरण हमारी बैटरी पर चलेंगे। पर दोस्तों जैसी ही हमारी बैटरी पूरी डिस्चार्ज हो जाएगी, पूरी खत्म हो जाएगी, तो हमारे जो घर के उपकरण है वो घर के उपकरण हमारे इलेक्ट्रिकल के पोल से चलने लग जाएंगे। तो ये सिस्टम होता है हमारा Off grid का। सिंपल सा फंक्शन यही है कि हमारे जैसे शाम हुई, शाम को हमारे बैटरी से हमारा उपकरण चलने लग जाएंगे और जैसे ही हमारी बैटरी खत्म हो जाएगी तो हमारे जो उपकरण है वो उपकरण इलेक्ट्रिकल पोल से चलने लग जाएंगे। इस तरीके से हमारा Off grid system काम करता है। तो Off grid system के नुकसान क्या क्या है? सबसे पहला जो नुकसान है वो है कि अगर हमारी बैटरी पूरी चार्ज हो गई, उसके बाद में हमने घर में कम उपकरण लगा रखे तो हमारे जो सोलर से बन रही है बिजली वो बिजली पूरी तरीके से वेस्ट हो जाएगी, उसको हम आगे गवर्नमेंट को नहीं भेज सकते। इसके बाद में दोस्तों दूसरा नुकसान होता है वो होता है हमारी बैटरी की साइकिल के ऊपर। हमारी जो बैटरी होती है वो बैटरी समय के साथ में धीरे धीरे खराब होती है। क्या होता है दोस्तों, हम कोई भी बैटरी को लेने चाहते हैं ना तो उस बैटरी की एक लिमिट होती है कि वो बैटरी ज़्यादा से ज़्यादा कितनी लाइफ तक चलेगी। बैटरी के ऊपर क्या एक साइकिल होती है कि आखिर उस बैटरी की साइकिल कितनी है, मतलब वो बैटरी कितनी बार चार्ज होकर वापस डिस्चार्ज हो जाएगी। जैसे हमारी बैटरी को मैंने चार्ज कर दिया और मैंने उसको डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है, तो वो हो गई उसकी एक साइकिल। इसी तरीके से हमारी बैटरी की सबकी साइकिल होती है। तो ऑन एवरेज हमारी बैटरी की जो साइकिल होती है वो एक हज़ार के आसपास होती है। तो हमारी सभी बैटरी की ऐसे साइकिल रहती है कि हम उसको इतनी बार चार्ज करके उपयोग में ले सकते हैं। तो समय के साथ में हमारी जो बैटरी है वो बैटरी भी डिस्चार्ज हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से हमको Off grid के नुकसान होते हैं। अब दोस्तों हम On grid को समझ लेते हैं, आखिर On grid क्या होता है, और उसके बाद में हम समझ लेंगे कि हमको घर के अंदर कौन सा लगाना चाहिए, On grid या Off grid. तो दोस्तों Off grid के अंदर भी उसी तरीके से हमारे वापस से हम सोलर पैनल को घर पे लगाएंगे। तो हमने ऊपर सोलर पैनल लगा दिया। अब दोस्तों इसके अंदर फंक्शन कुछ इसी तरीके का ही होता है। हम इसके अंदर भी एक inverter लगा रहता है, पर इसके अंदर दोस्तों हमारे बैटरी नहीं लगाते हैं, हम बैटरी का उपयोग नहीं करते हैं। तो दोस्तों मैंने वापस से वही डायग्राम बना दिया है। इसमें भी हमारा जो inverter है वो inverter हमारा इलेक्ट्रिकल पोल से कनेक्ट हो गया, पर इसके अंदर दोस्तों हमने बीच में क्या किया, बीच में हमारा एक मीटर को कनेक्ट कर दिया है। ये मीटर जो होता है इस मीटर को हम बोलते हैं नेट के डब्ल्यू एच मीटर, ठीक है। ये जो मीटर होता है ये मीटर हमारे बिजली को देखता है कि हमारा जो घर है इस घर से हमने कितनी बिजली इलेक्ट्रिकल पोल को भेजी और हमारे इलेक्ट्रिकल पोल से कितनी बिजली आई। तो इसको हम अभी बाद में समझेंगे। अभी हम देखते हैं कि आखिर ये हमारा On Grid system कैसे काम करता है और इसके हमको क्या फायदे हो जाते हैं और साथ साथ हमको इसके क्या नुकसान भी है। तो दोस्तों देखिए On Grid system जो है, On Grid system के अंदर हम जैसे वापस से मान लेते हैं कि हमारा जो सोलर पैनल है वो सोलर पैनल हमारे 500 वाट की हमको करंट दे रहा है।
500 वाट की हमको सप्लाई दे रहा है। तो अब ये 500 वाट की हमको सप्लाई दे रहा है, वो सप्लाई हमारे inverter के थ्रू हमारे एसी में कन्वर्ट हो जाएगी। inverter क्या करता है, हमारे डीसी को एसी में कन्वर्ट करते हैं। दोनों केस में, Off grid में On grid में, सब में inverter यही करेगा। तो inverter ने एसी में कन्वर्ट कर दी, तो हमारा जो घर है, इस घर के अंदर मैं मान लेता हूँ कि हमारे जो उपकरण चल रहे हैं वो उपकरण वापस से 300 वाट के ही चल रहे हैं, ज़्यादा के नहीं चल रहे हैं। तो 300 वाट के अंदर चल रहे हैं। तो पहले हमारा Off grid के अंदर क्या हो रहा था, हमारी जो 200 वाट जो बिजली थी, जो एक्स्ट्रा जो बिजली थी, क्योंकि 500 वाट सोलर पैनल बना रहा है और हम 300 वाट उपयोग कर रहे हैं, तो 200 वाट जो हमारी एक्स्ट्रा बिजली थी वो एक्स्ट्रा बिजली वेस्ट हो रही थी Off grid के अंदर। पर On grid के अंदर क्या होगा, हम अगर ज़्यादा बिजली को बना रहे हैं, हमने सोलर पैनल बड़ा लगा रखा है, तो वो जो बिजली है वो बिजली हमारे इस मीटर के थ्रू हमारे इलेक्ट्रिकल पोल में चले जाएगी और वो गवर्नमेंट को सप्लाई हो जाएगी। इसी तरह दोस्तों अगर हमारे घर के अंदर कोई भी उपकरण नहीं चल रहा है, तो हमारे जो अगर सोलर पैनल 500 वाट की बिजली बना रहा है, तो हमारा जो inverter है वो inverter उसको एसी में कन्वर्ट करके हमारी पूरी सप्लाई इलेक्ट्रिकल पोल को दे देगा और वो 500 वाट पूरी की पूरी देता रहेगा। इसी तरह दोस्तों जितनी हमने बिजली दी वो बिजली हमारे जो के डब्ल्यू मीटर लगा रखा है ये मीटर हमको काउंट करता रहेगा। जैसे हम मान लेते हैं कि हमारे आज के दिन हमारा जो सोलर पैनल है उस सोलर पैनल ने 2 किलोवाट की बिजली हमारे पोल को दे दी, इलेक्ट्रिकल पोल गवर्नमेंट को दे दी। इसके बाद में हमारा जो शाम होएगी तो शाम को दोस्तों हमारा जो सोलर पैनल है वो सोलर पैनल पूरी तरीके से बंद हो जाएगा, क्योंकि 7 बजे हमारी शाम हो जाएगी तो उस समय अंधेरा हो जाएगा, तो मैं मान लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही हमारा सोलर पैनल काम करना बंद कर देगा उस समय हमारे इलेक्ट्रिकल पोल की सप्लाई वो सप्लाई हमारे घर के अंदर आने लग जाएगी और हमारे घर के सभी उपकरण चलने लग जाएंगे। और दोस्तों जैसे मान लेते हैं कि अगर हमने शाम को 2 किलोवाट की बिजली का उपयोग करा तो हमने सुबह 2 किलोवाट हमारे गवर्नमेंट को सप्लाई कर दी थी और शाम को हमने 2 किलोवाट वापस से उपयोग में ले ली, तो हमारा बिजली का बिल है वो बिजली का बिल बिल्कुल जीरो आएगा, क्योंकि हम गवर्नमेंट को भी सप्लाई कर रहे हैं बिजली। इसके अलावा दोस्तों गवर्नमेंट को हम बिजली बेच भी सकते हैं, उसके भी कई नियम है। वैसे On grid को लगाने के और इन सबको करने के हमको पहले जाके गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है, तो परमिशन के बाद में हम On grid सिस्टम को लगा सकते हैं। पर दोस्तों On grid सिस्टम के एक नुकसान है, वो क्या नुकसान है, सिर्फ एक ही नुकसान है और वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हमारे इलेक्ट्रिकल पोल की सप्लाई अगर रात को बंद हो गई, रात को कट हो गई, जैसे 7 बजे के बाद 8 बजे के बाद अगर कट हो गई, तो उस समय क्या होगा, उस समय दोस्तों अगर हमने Off grid लगा रखा है 7-8 बजे, तो हमारे Off grid के केस में तो हमारे पास बैटरी है, उस बैटरी से हमारे घर का उपकरण चल जाएगा। पर दोस्तों On grid के केस में हमारे पास तो कोई बैटरी ही नहीं है, तो बैटरी नहीं होने के कारण हमारी सप्लाई पूरी तरीके से बंद हो जाएगी। अभी तो दोस्तों मैंने आपको शाम की बात बताई, पर अगर हमारे सुबह भी बिजली कट जाएगी तो उस समय भी हमारा जो On grid सिस्टम है वो On grid सिस्टम भी बंद हो जाएगा और हमारे जो घर के उपकरण है वो उपकरण चलना बंद हो जाएंगे, क्योंकि हमारे जो On grid सिस्टम है वो On grid सिस्टम हमारे इलेक्ट्रिकल पोल की सप्लाई आएगी तब तक ही चलता है, उसके बाद में हमारा बंद हो जाता है। अगर हमारे 24 घंटे में एक घंटे भी बिजली कट हो गई, चाहे वो सुबह हुई या शाम को, तो हमारे घर के कोई भी उपकरण नहीं चलेंगे। On grid के अंदर हमको ये नुकसान होता है। पर Off grid के अंदर हमारे पास एक फ़ायदा होता है कि हमारे पास बैटरी है, उस बैटरी की सहायता से हमारे उपकरण को चला सकते हैं। तो दोस्तों हमको सोलर पैनल कौन सा लगाना चाहिए ये हमको क्लियर होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि 90% लोग Off grid solar system को अपना रहे हैं, जबकि 10% On grid को अपना रहे हैं। पर दोस्तों हमारे पास एक नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है, वो है हाइब्रिड सिस्टम।
तो आज के समय दोस्तों अगर आप solar system लगाना चाहते हैं तो आप हाइब्रिड सिस्टम के ऊपर ही जाइए, क्योंकि हाइब्रिड सिस्टम जो है वो इन दोनों का मिक्सिंग है। इस समय आप बिजली को बेच भी सकते हैं और आप स्टोर भी कर सकते हो। ये थोड़ा कॉस्टली होता है। इसके ऊपर अगर आप वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके ऊपर और डिटेल वीडियो बना दूंगा। और दोस्तों अगर आप On Grid या Off grid में एक सिलेक्शन करना चाहते हो तो दोस्तों इसके लिए सिंपल सी चीज़ यही है, आप सबसे पहले चेक कीजिए कि आपके घर के अंदर चौबीस घंटे में कितने घंटे बिजली आती है। अगर आपके चौबीस घंटे या तेईस घंटे पूरे घंटे बिजली आती है तो ही आप On Grid पे जाइए, अन्यथा आप Off grid पे जाइए, वरना आपके घर पे आपको समस्या आएगी, क्योंकि एक घंटे भी बिजली कट हुई तो आपका पूरा घर है वो घर के कोई भी उपकरण नहीं चलेंगे On Grid के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपके कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।